मॉड़ी गेस्ट्रेंट्स, मैं हूँ एंजिनियर एमिमरांज सर्थ, B.C. एकेडमी के इस ओनलाइन प्लेटफर्म पे आप सभी का स्वागत करता हम। एक स्पेशल क्लास है जहां पर हम लोग बिहार बोर्ड अपकमिंग इग्जामिनेशन यर 2024 के लिए हम लोग इंटरमीडियेट और मैट्रिक इग्जामिनेशन के तयारी ऑनलाइन के माधियम से कर रहे हैं। सब्सक्राइब करें और इस अपने दोस्तों के साथ जितना ज्यादा से ज्यादा पॉसिवल हो आप शेयर करें ताकि वो लोग इसका बेनिफिट्स उठता है और अपकमिंग इग्जामिनेशन में एक बहतर रिजन्ट हांसिल करें अगर आप हमारे चैनल पर अभी जूरे ह सब्सक्राइब करें और साथी साथ बिल आइकन पर क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो इस चैनल पर अप्लोड हो आपको उसका डायट नोटिफिकेशन मिल जाए और आप इसका अच्छे टैल से यूटिलाइज कर पाऊ चले हैं समारे पास फर्स्ट कॉश्चन क्या है कि दिए सुन देखें फिर्सक्राइज सीम्पल करना है executed power320 एक Kiwie कि तो भी हम लोग ने बेए सिक क्लासर केंदर परह था जो भी यहांपर ऑंग होता है उसे हम लोग यहां पर कृते हैं कर दिया कि एडि करो यह बणना कित्या है पांच अब बटे में दो यह जहां लिखा होता है इसी का उल्टा आप यहां पे लिखो तो दो बटे पांच प्लस का सी इसके अकॉर्डिन चलो गया श्रूंट्स तमारा आंसर होगा ऑप्शन नमबर बी ऑप्शन नमबर कितने शुन बताइए बी सिंपल सा रूल है ऑप्शन नमब का सी लोंग एक्स पॉlarve सी इंटिकेशन कोंसेंट आपके भी ओन सकते हो तो लोंग एक्स प्लस का की ओप्शन नमबर कितना हो विखाए एंधार कौर्श्ण नमर्बर एंडशेתי यहां पर आंसर सब्सक्राइब सब्सक्राइब अव्य प्रक्राइब के सब्सक्राइब सद्रफलो नमबर बी नेक्स्ट्राइब को सबसे पहले कोस्का इंटिकेशन करेंगे तिये बनेगा sin 6 ठीटा अब यह सुन्स linear functions है इसका differentiation इसका differentiation होगा इसका differentiation होगा 6 तब लोग 6 से कर देंगे इसको divide आप प्लास का साम integration constant k तो option number देखे इस्टोंस कॉंसा option number होगा इस्टोंस d, option number d next क्या आस्टों देखे next आस्टोंस integration of tan 2x tan 2x ता यह जो很 long 10 का होता है यह तो सबसे पहें इस नहीं सहां साम सबसे इंट्डिकेशान करना है किसका tan 2x का इंट्रों में क्या इसका सबसे इस होगा log सबसे हो फिर्ला है यह शलिए बिवाइड को सब समिंटोंस का सबस्के क्या है विदिकार्टおおar तो इसके according to students हमारा answer हो गया option number B, option number कितना है इसको देखे बी चुलें students हम लोग next question लेते हैं question number 6 question number 6 question number 6 देखे students क्या है इस तरह के question में students सबसे पहले हम लोग इसको factorize कर लेंगे question number 6 है चले इसको हम लोग लेखते हैं x square minus 1 upon में x minus 1 into dx सबसे पहले जब आप इसे factorize करोगे तो यह बनेगा x minus 1 into x plus 1 हम लोग ने क्या apply क्या है इसको बताइए a square minus b square नीचे में लिखावा x minus 1 into dx x minus 1 से x minus 1 वाला term cancel हो गया integration x plus 1 into dx अब इसको इसका integration करेंगे तो x का power 2 upon 2 यहां पर power 1 था तो हम लोगों पर एक power add कर दिया तो एक plus 1 कितना हो गाश्टों मतें 2 और उतना ही से divide किया plus 1 का integration होगया x plus का integration constant k sum integration constant k that is option number b option number b option number b चले चुनस अम लोग नेक्स्ट क्वेश्टन लेते हैं question number 7 question number 7 द्यान से देक्वेश्टन question 7 क्या है question number 7 देक्वेश्ट्स क्या question number 7 integration dx upon e के power x plus e के power minus x तो हम लोग क्या करते हैं यहां पे सबसे पहले हम लोग तो e के power minus x को common निकाल लेंगे e के power जैसे minus x को common निकालोगे तो यह term हो गया एक्स पहले से था e के power x और आपने क्या common निकाल लेंगे e के power minus x तो इसका मतलब यहां पर divide हो गया e के power कितना से minus x से अब प्लस का कितना सुन देखे वन अब जैसे इससे solve करेंगे solve करेंगे तो e के power minus x उपर जाके हो गया e के power x into dx अपन में यह उपर जाके add हो जाएगा e के power हो गया 2x आप प्लस का वन यह सिंपल हो गया अब यहां से सब्सक्राइब क्या करेंगे कितना लेट करेंगे कि e के power e के power यहां पर लगा देंगे प्लस का वन अब ध्यान से देखो और किसका है तो tan inverse of tan inverse of X upon A कितना से वन प्लस का सब integration constant K चले श्र्ट आए हम लोगे यहां पर value पूट करेंगे ती के जगह पर यह बनेगा tan inverse e के power x अप प्लस का क्या कि सब इंट्रीकेसिन कोंस्टेंट के डिए डिए डाट इसई ऑप्षिन नॉंबर एक सामुन नेक्ट क्वेशन लेते हैं क्वेशन नमबर 8 क्वेशन नमेर 8 क्या है खस्टेशन मर जैडिकेसिन 4 पावर 3 एक्स प्लसका 1 इंट्व में प्लॉस्ण, नुट्स नुम्हर्स लगर, कि दिए सब्टaticाशं कॉंसर करना है, तुरुन, नुम्हर। ऐक आपकोंगर, को देखने हो, नुम्हर्स फोरॉड एक के पाउर 3 अप्लस च्ण, इस अप्लस का सम्यूंद बेरूस का पुंसर क良ड़। option number B option no.B option no.B option no.B next question क्या है next question है next question है question no.9 question no.9 question no.9 question no.9 question no.9 question no.9 है three integration under root x into dx हम प्लोग क्या अपन में नीचे पर भी 3 by 2 plus का सम कॉंस्टेट के यहां से तीन से तीन कैसिल हो गया यह दो उपर चला गया x की पावर बनेगा 3 upon 2 अप्लास का समंटिकेशन गॉंस्टेंट के समंटिकेशन कॉंस्टेंट के that is option number a next question question number 10 ज्यां से देखें question number 10 क्या है question number 10 है question number 10 है integration dx upon dx upon under root 1 minus x square ये तो श्रॉंट फर्मुला है इसका फर्मुला होता है sine inverse x upon a एक जगा 1 प्लस का सम इंटिकेशन कॉंस्टेंट के that is that is साइन इन्वर्स एक्स प्लस का सम इंटिकेशन कॉंस्टेंट के that is option नंबर बी option नंबर बी हम लोग 9 special formula को पढ़े थे वह ही special formula का हम लोग यूज कर रहे हैं 9 special formula next question next question हम लोग 9 basic formula को यूज कर रहे हैं question number 11 integration 1 upon 1 plus 4 into x square into dx सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इस x कोपिशेंट को 1 बनाएंगे 1 बनाने के लिए हम लोग 4 common लेते है यह बनाने के लिए 1 upon 1 upon 4 आप प्लस का x square आप इंटिकेशन देखे यह बनाने के लिए 1 upon 2 2 x square आप प्लस का x square into dx यह हुआ इस्वार्णस फ्रम्ला जैसे formula के चेह देखे formula Cartag mit x upon x square आप प्लस का e-square इसके लिए formula attach one upon a tan inverse tan inverse x upon a आप प्लस का sum integration constant के निए विए सबसे पहले इस्वार्णस और यहाहां से student 1 upon a एक जगा हो कितना हो गेशन देखे 2 कि कितना हो गेशन देखे 2 और 10 inverse 10 वरส 10 लिए आपाउन में कितना हो पॉन-पॉन-पान-ट। कसि क्या वारा एन्सर हो गिया 1-4 10-1-& 165 यह रहा 2Ты दो की कि यहां पर हमारे option में यहां होना चाहिए था 1 upon कितना 4 तब जाके option number कितना होता है option number C हम लोग next question लेते हैं question number 12 question number 12 sin square x plus cos square x upon cos x into dx हम लोग क्या करेंगे हैं हम लोग करेंगे क्या किसे sin square plus cos square को हम लोग 1 मन लेते हैं upon में कितना चाहिए अपन में है cos x into dx सब्सक्राइब सकते हैं sin x into dx sin x का होगा question minus का cos x plus some integration constant k that is option number d option number d ज्यान से देखे option number d option number कितना चाहिए देखे d कितना चाहिए लोग नेक्स कोश्चन लेते हैं question number 13 कि देखें स्थ्सक्राइब थाटीन क्या है थाटीन तो बहुत ही आसान question है तीन तो constant होगा बाहर और dx का आसाम integration constant k that is option number a option number a question number 14 question number 14 एक basic formula है basic formula अगर इस्ट्रेंट्स integration dx अपन x square minus का अगर a square होता x square minus का a square होता इसके लिए इसके लिए आस्ट्राइट्स हम लोग क्या लिखते देखें इसके लिए हम लोग answer बनाते है one upon two a one upon two a two a one upon two a log यहाँ पर x plus के साथ है तो लिखेंगे x minus one upon में x plus one प्लस के साथ some integration constant k but यहाँ पे श्रेंट्स एक अवेलू one है तो चलिए पूट करते हैं तो one upon two log log यहाँ पे श्रेंट्स x minus a यहाँ पे श्रेंट्स x के जगा कितना लिखेंगे x minus a के जगा one upon में x plus one प्लस सम इंट्रिकेशन constant k यहाँ से देखो के श्रेंट्स अप्शन हो गया option number b option number b option number b कि नेक्स्ट क्वेशन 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 नंबर 15 कि सेम टाइप के क्वेशन देखें सेम टाइप के क्वेशन हैं हम लोगा लगाते इंट्रिकेशन इसके इससे सजाओंगे यह बनेगा dx upon x square plus 2 का square यह फ्रमला बनेगा 1 upon a 1 upon a tan inverse x upon a plus some integration k यह राशन 1 upon a के जगा कितना होगे एक के जगा 2 tan inverse tan inverse x by 2 plus some integration constant k plus some integration constant k that is option number c option number c next question questions question number 16 question number 16 इस तरह के question questions हम लोग solve करते है solve करते है बाइपार्ट्स से सखंडस सखंडस यानि बाइपार्ट्स इंट्रिकेशन बाइपार्ट्स इंटिग्रेशन बाइपार्ट्स सखंडस सखंडस समा कलन इसके लिए तरीका क्या था इस्टों देखे तरीका था फर्स्ट फंक्शन इंटू में सेकेंड फंक्शन इंटू लोग यहां पर से इसकेंड फंक्शन और सेकेंड फंक्शन एजूं करने के लिए हम लोग एक रूल पर रहे थे आई-लेट, I-L-A-T-E, आई-लेट रूल, अब आई-लेट रूल के अकॉर्डिंगे श्रट्स, हम लोग first function मानेंगे x को, और second function मानेंगे e के पावर 2x को, चले श्रट्स, इसी पर इसको हम लोग solve करते हैं, तो x into e के पावर 2x into dx, अब ध्यान से देखे श्रट्स, first function बाहर, second का integration करना है, into dx, फिर minus के साथ, first का differentiation into second का integration into dx, और फिर एक श्रट्स into dx, चले श्रट्स, इसे solve करते हैं, यह रहा x, e के पावर 2x का integration, e के पावर 2x upon 2, फिर minus, x का differentiation, 1 into e के पावर 2x का e के पावर 2x upon 2, इसको integrate करते हैं, x into e के पावर 2x upon 2 upon कितना हैं, थे के पावर 2x upon 2, तो 2, 2 कितना हो? 4 अब प्लस सम integration कॉंस्ट्रेट के, प्लस सम integration कॉंस्ट्रेट के, अब ध्यान से देखे श्रट्स, इसका क्या answer मिलेगा? e के पावर 2x-4 अगर हम लोग common लेंगे e के पावर 2x अपन 4 अगर common लेंगे तो यहां से बच्चे का इस्टन कितना 2x और यहां से बच्चे का कितना इस्टन देखे माइनस के 1 प्लास के सम इंटिगेशन कॉंस्टेंट के that is option number a option number कितना इस्टन देखे a option number a इस इंटिगेशन को इस्टन से बचाते हैं integration by parts या सखंडाज समाकलन next लेते इस्टन कोश्चे नमबर 17 इस्टन कोश्चे नमबर 17 अब देखे इस्टन दिखान से क्वेंटीन क्या लिखा है हमें integration differentiation of phi of x divided by dx into dx सबसे पहले अगर इसका differentiation होगा phi डाज एक्स inटो किया phi एक्स upon dx का तो इसका हमारा जो value निकल की आया हो phi डैस x आया अगर एक्स की says好 का अगर integration कर ले तो हमारा हमारा result क्या होगा हमारा result 5x होगा क्योंकि integration is the reverse process of differentiation that is हमारा answer हो गया 5x plus some integration constant k या some integration constant c तो हमारा answer हो गया first that is a तो यहां से श्रॉट से लोग जानते हैं कि integration is the reverse process of differentiation integration is the reverse process of differentiation integration is the reverse process of differentiation okay चले श्रॉट समनों next लेता है question number 18 question number 18 बहुत सिंपल question है बहुत सिंपल question है बहुत सिंपल question question number 18 एक से पावर शिक्स इंटो dx तो एक पावर बढ़ा दिजे एक से पावर 7 उतना ही से डिवाइड करें अप्ला से integration constant c या d that is option नमबर बी option नमबर बी question number 19 बहुत ही आसाल question okay question number 19 हम लोग इसकी practice basic session में कर चुके है पहला पार्ट के अंदर पहला पार्ट के अंदर पहला पार्ट के अंदर रहेंगे आ प्लास का sum constant k that is 3 upon 8 3 upon 8 x to the power 8 by 3 x to the power 8 by 3 next question है सुन देखे question number 20 question number 20 क्या सुन देखे question number 20 है integration 1 upon xk power 3 into dx अब ध्यान से इसे लिखोगे xk power minus 3 into dx एक पावर आप बढ़ा दो तो यह रहा है students एक पावर बढ़ाओगे एक पावर बढ़ाओगे तो यह बनेगा students xk power minus 2 upon minus 2 a plus some integration constant k that is minus k 1 upon 2 xk power minus 2 a plus some integration constant k इसे अगर हम लोग arrange करें तो minus k 1 upon 2 x square a plus some integration constant k that is option number b इस तरह से students हम लोगों ने इस पार्ट के अंदर अनिश्य समाकलर यानि इंडिफिट इंडिकेशन में हम लोगों ने 20 objective questions की practice किया सब यह students वीडियो को अच्छे से देखे और जितने भी questions बनाय जा रहे हैं उन सारे questions के बनाने की method को आप समझें और इसे ध्यान पूर्वक द्यान पूर्वक इससे पहले समझ ले फिर note-down कर ले ताकि आने वाले examination में आप बहुत धंग से अगर ऐसा questions आता है ता आप उसको अच्छे से solve कर पाऊगे अगर आप इस video lecture के साथ अगर आप जूरे रहते हो तो आपको definitely examination में इसका बहुत फायदा होने वाला है कि सब्सक्राइब कर लें और साथी साथ बिल आइकन पर क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो इस चैनल पर अप्लोड हो आप सभी को डिरेक्ट notification मिल जाए और आप इसका बहतर धंग से यूटिलाइज कर सको अपकमी examination के लिए हमारे चैनल पर इस चैनल पर नीट और आइटी जाई और अधर कंप्रेटी एक्जामिनेशन के सारे चैप्टर्स है ना सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं ओके हमारा ऑनलाइन और ऑफ्लाइन दोनों ही तरह की कोचिंग इंस्ट्रिक्टूट है ओके कि अधिशन थैंक्यू